हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 11 Circle. एंड आज इसका पहला Lecture होने वाला है दोस्तों, तो ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट Lecture video हो सकता है। दोस्तों अगर हम circle की बात करें, अगर मैं एक आपको डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूं, लेट सपोज कि मेरे पास एक circle है, आप पता ही है circle मींस क्या होता है, एक राउंड होता है, गोला, ठीक है, circle होता है, इसका एक सेंटर पॉइंट होता है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, for example this one is a centre point. तो circle में क्या होता है, बहुत सारी ऐसी पैरामीटर्स होती है जिसको हमें समझने की जरूरत पड़ती है, और ये चीज आप अगर आप समझ गए ना तो आगे जाके जब भी आप मैथ्स पढ़ोगे, क्योंकि नॉर्मली अभी आप सेवन स्टैंडर्ड में हो, एट में जाओगे, नाइन्थ में जाओगे, टेंथ में जाओगे, फिर टेंथ के बाद अगर आप साइंस नहीं लेते हो तो ये आपको circle से छुटकारा मिल जाएगा, ठीक है। आप कॉमर्स में चले जाते हो तो छुटकारा मिल जाएगा, लेकिन आप जब भी मैथ्स पढ़ोगे, यानी कि इलेवन ट्वेल्थ में जब साइंस सब्जेक्ट चूज करोगे और उसमें मैथ्स सब्जेक्ट होता है, या फिर उसके आगे भी स्टडी करोगे, तो ये circle आपको हमेशा रहने वाला है। तो ये चीज हमेशा ध्यान में रखना। And I am talking about this centre point. तो इसमें क्या क्या पैरामीटर्स होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले। तो for example this is a circle, ये आपको पता ही है, that is ये जो होता है आपका, ये होता है आपका सेंटर पॉइंट, या फिर सेंटर भी डायरेक्टली आप बोल सकते हो, सेंटर पॉइंट बोल लो या फिर सेंटर बोल लो। और दो से तीन चीज होती है इसमें आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। अगर मेरा सेंटर से लेके कोई भी सरकमफरेंस तक, यानी कि जो उसका आउटर मोस्ट जो लाइनिंग है circle का, वहां तक अगर एक स्ट्रेट लाइन आ रहा है, कहीं से भी, यहां से भी हो सकता है, यहां से भी हो सकता है, कहीं से भी हो सकता है, तो इतना जो लेंथ होता है, यानी कि अगर मैं इसका नाम दे दूं ओ और इसका नाम मैं दे दूं ए, तो ओ से लेके ए तक का जो डिस्टेंस होगा, ये डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, रेडियस बोलते हैं, रेडियस ऑफ the circle. ये आपने पहले सुना भी होगा मेरे हिसाब से, नहीं भी सुना होगा तो आप ध्यान से देखो, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सेंटर से लेके कहीं पे भी अगर circle पे वो टच हो रहा है, ठीक है ना, यहाँ पे टच हुआ, यहाँ पे कहीं पे भी टच हो रहा है, तो वो जो डिस्टेंस रहेगा, जो भी रहेगा, उसको रेडियस बोलेंगे। ये चीज याद रखना, ये हो गया। और वही चीज अगर मैं बात करूं दोस्तों, अगर यही मेरा जो रेडियस है ये सिर्फ एक साइड है सेंटर तक, लेकिन उसके अपोजिट साइड में भी अगर वो चला जाता है, यानी कि एक स्ट्रेट लाइन पूरे circle में जो बीच में से पास हो रहा है, यानी कि सेंटर पॉइंट से पास होके कहीं से भी एक स्ट्रेट लाइन अगर गुजर रहा है, वो चीज को मैं क्या बोलूंगा दोस्तों, डायमीटर बोलूंगा। तो लेट सपोज ये ए है, इसका नाम मैं बी दे दिया ये पॉइंट का, तो मेरा जो डिस्टेंस है ए से लेके बी तक का, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, डायामीटर बोलेंगे। ये चीज भी आपको याद रखना है, ठीक है। ये सब क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग दोस्तों, क्योंकि अगर आपने ये कंसेप्ट पढ़ लिया ना, पैरामीटर्स क्या होते हैं ये आपको समझ में आ गया, फिर जो भी न्यूमेरिकल्स दिया रहेगा आप लोग इजीली इसको सॉल्व कर पाओगे, कोई भी परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो ओ से लेके ए इतना डिस्टेंस जो होता है रेडियस होता है, ये पूरा का पूरा डिस्टेंस होता है, इसको डायमीटर बोलते हैं। और एक चीज होता है इसमें जिसको बोलते हैं कॉर्ड। कॉर्ड का मतलब क्या होता है, कोई भी एक स्ट्रेट लाइन लेकिन वो सेंटर से पास नहीं होगा। कोई भी एक स्ट्रेट लाइन जो सेंटर से पास होता है उसको डायमीटर बोलते हैं, लेकिन कोई भी एक स्ट्रेट लाइन जो सेंटर से पास नहीं होता है, कहीं से भी अटैच हो सकता है। लेट सपोज यहां से यहां गया, या फिर यहां से लेके यहां गया, यहां से लेके यहां गया, कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन सेंटर से पास नहीं होना चाहिए। तो ऐसे पॉइंट्स को समझ लो, इसका नाम मैं दे देता हूं इसका नाम है सी डी। तो समझ लो ये सी डी जो रहेगा इसको हम लोग बोलते हैं कॉर्ड। क्या बोलते हैं दोस्तों? कॉर्ड। बस यही दो से तीन चीजें होती है इसमें फिलहाल के तौर में, जो कि आपका सेवन स्टैंडर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू अगर मैं बताऊं, ये आपको समझना है। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये कंसेप्ट जो है आपको circle के अंदर क्या होते हैं, तीन मेन चीज, एक तो सेंटर पॉइंट, सेंटर से लेके जो डिस्टेंस होता है वो रेडियस, पूरा जो लाइनिंग होता है सेंटर से जो पास होता है उसको बोलते हैं डायामीटर, और एक होता है कॉर्ड। ठीक है, जैसा कि आपको मैंने लिख के दिखाया यहाँ पे। क्लियर दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया। अब आपको ये चीज करना है, एक तरीके से एक्सपेरिमेंटेशन करना है। आपके घर में बहुत सारे ऐसे सर्कुलर चीजें होंगी, अभी जाओ, ठीक है, लेक्चर देखने के बाद तुरंत आप लेक्चर देखने के बाद उठो, आपके पास स्केल तो होगा जरूर से, बड़ा वाला स्केल भी हो सकता है, स्टील का स्केल आता है, किसी के पास मेजरिंग टेप होता है, ठीक है ना, हम लोग घर वगैरह नापते हैं ना, वो वाला टेप भी होगा जिसको हम लोग मेजरिंग टेप स्केल बोलते हैं। तो अगर है तो आपके घर में बहुत सारे बर्तन होते हैं, ठीक है ना, गोल गोल के डिश होते हैं, डिश होंगे, किसी का जार होगा, या डब्बा होगा, ऐसे किसी के भी गोल चीज अगर होता है, मतलब ये सर्कुलर चीज है, तो उसका आपको क्या करना है, दो चीज मेजर करना है। और वो दो चीज मेजर क्या करना है मैं बोल रहा हूं, एक तो आपको मेजर करना है उसका डायामीटर, ठीक है, उसका डायमीटर कितना होगा, यानी कि कितना लंबा उसका डायमीटर है, सेंटर से पकड़ने का, यानी कि आपका समझ लो ढक्कन है कोई भी, ठीक है, तो यहां से सेंटर से लेके यहां तक का जो भी डिस्टेंस होगा बीचों बीच, वो रहेगा आपका डायमीटर। तो आपको डायमीटर निकाल लेना है उसका, ठीक है। अब सेकंड चीज ये करना है, डायमीटर निकालने के बाद सरकमफरेंस निकालना है। तो सरकमफरेंस का मतलब क्या होता है, let suppose I am taking one example here, जैसे मैंने बोला ये ढक्कन है मेरा, ठीक है ना, ये क्या है, एक किसी का लीड है या फिर डिश हो सकता है, एक तरीके से बर्तन ले लो, ठीक है ना, प्लेट होता है खाना खाने का, गोल होता है ना। तो सरकमफरेंस एक चीज होता है, मैं आपको ये चीज बता दूं सरकमफरेंस का मतलब क्या होता है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है आप लोग के circle के point of view. Circumference of the circle and area of the circle, ये दो अलग अलग कंसेप्ट है, मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो जैसे मैंने बोला अगर मैं यहां से शुरू कर रहा हूं, अब ये पूरा circle है, गोल है, तो लेकिन मैंने इसको कट करके, जैसे बैंगल होता है ना, बैंगल, चूड़ी, चूड़ी होती है बैंगल, समझ लो ये बैंगल है, तो अगर मैंने इसको बीच से कट कर दिया और ये पूरे को खोल दिया, पूरे को खोल दिया यानी कि कितना हो जाएगा, स्ट्रेट हो जाएगा ये। ये मैंने क्या कर दिया, इधर से कट करके ये पूरा जो circle था इसको एकदम सीधा कर दिया। तो सीधा करने के बाद कैसा दिखेगा, ये ऐसा दिखेगा। क्लियर है कंसेप्ट, दिमाग लगाओ, सीधा ऐसा दिखेगा। तो ये कितना लंबा है वो डिसाइड करता है हमारा सरकमफरेंस। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, ये चीज याद रखना, मैं आपको बता दूंगा। तो यहां से लेके पूरा जो घूम के आया डिस्टेंस यहां तक जो भी डिस्टेंस होगा उसको हम लोग बोलते हैं सरकमफरेंस, और जो कि circle का होता है टू पाई आर. अब टू पाई आर मतलब टू टू आपका एक नंबर है, पाई का वैल्यू आपको पता है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन होता है, और आर मतलब रेडियस, जितना भी ये circle का रेडियस रहा होगा, जितना भी बैंगल हो या फिर जो भी चीज हो उसका जो भी रेडियस रहा होगा उससे हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। तो आपको कुछ एग्जाम्पल सॉल्व कराता हूँ, वो एग्जाम्पल्स आप अगर सॉल्व कर लोगे तो आपको बहुत ज्यादा ईजी लगेगा एंड ईजिली आप लोग सॉल्व कर पाओगे। एंड कभी कभी आपको क्या होता है ना, एक कॉलम आपको दिखेगा तो यहाँ पे आपको सी डी, सी और डी का रेशियो बोला, यानी कि पहले सरकमफरेंस आप निकाल लो, फिर डायमीटर निकालो और दोनों को डिवाइड करके रेशियो बताओ कितना आ रहा है, ठीक है। तो एक, एक एग्जाम्पल आपको लेके दिखाता हूँ, लेट सपोज, ठीक है, एक एग्जांपल ले लेता हूं, फिर आपको ज्यादा बेटर वे में थोड़ा समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है ना। तो लेट सपोज कि एक मेरे पास क्या है, बैंगल, एक चूड़ी है, ठीक है ना, एक चूड़ी है, इसका हमने क्या किया, एक तरीके से सरकमफरेंस निकाला और जो कि है 19, समझ लो सरकमफरेंस कितना है, 19 है, और इसका डायामीटर जो होगा वो कितना होगा, डी, डी से डायमीटर होता है, इसका दिया हुआ है diameter, let suppose I am taking here 6 centimetre. तो मेरा जो सी बाई डी रेशियो होगा, यानी कि सरकमफरेंस का रेशियो जो होगा डायमीटर से, सी बाई डी रेशियो कितना हो जाएगा, 19/6। इसको डिवाइड कर सकते हो तो कर लो, नहीं डिवाइड कर पाओगे तो यही आपका रेशियो हो जाएगा। वैसे आप अलग अलग चीजें जो घर में आपकी होंगी, डिश होगी, या फिर किसी का ढक्कन होगा, या फिर बहुत सारी चीज़ें आपके घर में होती है ना, किसी का टोपन हो गया, कुछ भी सर्कुलर चीज़, कोई टब हो गया, हर एक चीज़ का आप मेजर कर सकते हो। और ये एक्टिविटी टाइप है, आपको करना है करो, नहीं करना है आप नहीं करोगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मेथड समझ में आना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि सरकमफरेंस और डायमीटर क्या होता है और उसका रेशियो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब डायरेक्टली मैं जेन्युइन एग्जाम्पल आपको कराता हूँ जो कि आप लोग को ईजिली समझ में आएगा, ठीक है ना। तो let suppose I am taking one example here, ठीक है, ध्यान से देखना। और जैसे मैंने बोला कि वो सरकमफरेंस का फॉर्मूला जो टू पाई आर था वो आपको याद रखना है, ठीक है। तो चलो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। समझ लो एक क्वेश्चन आपको पूछा है कि आपको निकालना है सरकमफरेंस, कोई भी एक circle दिया हुआ है उसका सरकमफरेंस निकालना है, लेकिन उसमें कुछ वैल्यू दिया होना चाहिए। तो इसका वैल्यू समझ लो दिया है, कोई भी circle का जो डायमीटर है वो डायमीटर का वैल्यू हमें दिया है 14 सेंटीमीटर, ठीक है। हमने मान लिया कि जो डायमीटर है उसका जो circle का डायमीटर है वो 14 सेंटीमीटर दिया, और हमें क्वेश्चन ये पूछा है फाइंड इट्स सरकमफरेंस, यानी कि आपको सरकमफरेंस निकालना है, यानी कि C is equal to question mark, ठीक है। अब कैसे निकालोगे? सबसे पहले जैसे मैंने बोला कि आपको अगर निकालना है सरकमफरेंस तो हमें एक फॉर्मूला पता है, ये आपको याद रख लेना है हमेशा के लिए, नोटबुक में नोट डाउन करके लिख लेना है कि circumference of circle, circumference of circle is equal to two pi r, ये एक फॉर्मूला होता है। अब टू पाई आर के लिए आपको आर चाहिए, यहाँ पे डी दिया हुआ है। तो हमें एक चीज पता है ना कि रेडियस का डबल होता है डायमीटर, जैसे आपको मैंने बताया था कि यहां से लेके यहां तक रेडियस होता है, लेकिन उसको वही वापस से पूरा लेके आ जाऊं तो ये उसका डबल हो गया ना। तो जो डायमीटर होता है ना वो टू टाइम्स रेडियस होता है, यानी कि रेडियस का डबल कर दूंगा तो डायमीटर निकलता है। तो अगर मुझे रेडियस निकालना है तो मैं डायमीटर का आधा कर दूंगा तो रेडियस मिल जाएगा, करेक्ट है ना। ये फॉर्मूला भी आपको याद रखना है कि डायमीटर जो होता है वो रेडियस का डबल होता है, तो रेडियस कितना होगा, डायमीटर का आधा, ये आपको याद रखना है फिलहाल में। तो यहाँ पे मेरे पास क्या दिया हुआ है दोस्तों, डायमीटर दिया हुआ है, तो रेडियस कैसे निकालूंगा? यहाँ पे रेडियस जो होगा वो डायमीटर का आधा होगा, यानी कि फोर्टीन बटे टू हो जाएगा, यानी कि सेवन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो रेडियस मुझे पता चल गया। अब मैं क्या करता हूँ, ये फॉर्मूला लगा के मेरा सरकमफरेंस जो हमें निकालना है वो निकाल सकता हूँ। सरकमफरेंस के लिए लिखता हूँ C is equal to two pi r formula है, तो टू डाल दिया। पाई का वैल्यू क्या होता है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, जैसा मैंने बताया आप ट्वेंटी टू अपॉन सेवन भी ले सकते हो या फिर थ्री पॉइंट वन फोर भी ले सकते हो। तो two multiply by twenty two upon seven और मल्टीप्लाई बाय रेडियस आपने निकाला सेवन, ये सेवन और ये सेवन कैंसिल हो गया, two multiply by twenty two is forty four, यानी कि सी कितना आ गया आपका फोर्टी फोर आ गया। और इसका जो यूनिट होता है जो भी आपका दिया रहेगा सेंटीमीटर के पॉइंट ऑफ व्यू दिया है, तो आपका जो यूनिट आ जाएगा वो भी कितना आ जाएगा 44 सेंटीमीटर, यानी कि सरकमफरेंस जो आया आपका वो कितना आया दोस्तों 44 सेंटीमीटर आया। क्लियर है दोस्तों? वैसे और एक दो एग्जांपल करा देता हूं ताकि आप लोगों को कंसेप्ट क्लियर हो जाए। उम्मीद करता हूं कि बहुत ईजी है, मतलब इतना ईजी है ना कि आप बोल सकते हो कि सेवन का सबसे ईजी चीज यही है, ठीक है। तो ये चीज पूरी उम्मीद करता हूं कि आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको एक और एग्जाम्पल कराता हूं इसी प्रकार का, जिसमें हम लोग और भी कंसेप्ट पढ़ते हैं, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, बहुत ही सिंपल चीजें होने वाली है ये सब चीज। अब ध्यान से देखो, समझ लो एक क्वेश्चन यहाँ पे बोला है कि रेडियस है circle का जो कि है पैंतीस सेंटीमीटर, ठीक है ना। जो रेडियस दिया हुआ है circle का वो 35 सेंटीमीटर डायरेक्टली हमें दे के रखा है, और क्वेश्चन ये पूछा है कि सरकमफरेंस निकालो, यानी कि सी निकालो, ठीक है। We know the formula for circumference of a circle, C is equal to two pi r, सीधा डाल दो, टू का वैल्यू पाई का वैल्यू कितना होता है ट्वेंटी टू अपॉइंट सेवन और रेडियस हमें डायरेक्टली दिया हुआ है पैंतीस, डाल दिया। सेवन वन जा सेवन होता है, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव होता है, यानी कि two multiply by twenty two multiply by five कितना आ जाएगा, two twenty two multiply by two forty four होता है, और फोर्टी फोर फाइव कितना हो गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, यानी कि दो सौ बीस हो गया। और इसका यूनिट क्या होता है सेंटीमीटर। तो आपका आंसर आ गया सरकमफरेंस का दो सौ बीस सेंटीमीटर। कितना टाइम लग रहा है, गिन के पांच सेकंड या दस सेकंड आपको लगेगा, और ये एक मार्क्स का क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछेगा तो आप डेफिनेटली सॉल्व करके आ जाओगे, इतना ईजी है। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। एंड एक आपको मैं चीज एक्स्ट्रा सॉल्व कराऊंगा यहाँ पे, जो कि आपको उल्टा है, यानी कि हर बार आपको रेडियस दिया होता है और आपको सरकमफरेंस निकालना होता है, लेकिन इस बार मैं सरकमफरेंस दे दूंगा और आपको रेडियस निकालना है, ऐसा टाइप का क्वेश्चन पूछता हूं। तो ये क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर आज का लेक्चर स्टॉप करेंगे, क्योंकि आज हमारा कंसेप्चुअल लेक्चर था। एंड इसके बाद जो भी हमारा लेक्चर आएगा उसमें हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराएंगे, असली क्वेश्चन जो होगा वो सॉल्व कराएंगे, ठीक है। तो एक और एग्जाम्पल मैं करा देता हूं जिसमें आपको उल्टा पूछा हुआ है। उल्टा मतलब आपको यहाँ पे सरकमफरेंस दिया हुआ है, तो सरकमफरेंस जो है circle का वो दिया है आपको वन नाइनटी एट सेंटीमीटर, ठीक है, एक सौ अंठानवे सेंटीमीटर दिया हुआ है, सरकमफरेंस दिया हुआ है वन नाइनटी एट सेंटीमीटर। और ये क्वेश्चन पूछा है हमें कि आपको रेडियस निकालना है और साथ ही में डायमीटर भी निकालना है। तो we know that कि रेडियस निकल जाएगा तो डायमीटर निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, उसका डबल कर दो आ जाएगा, ठीक है। रेडियस क्वेश्चन मार्क है, diameter is also question mark. तो सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, हमें एक फॉर्मूला पता है, क्योंकि सरकमफरेंस दिख रहा है तो सीधा सीधा फॉर्मूला लगेगा सरकमफरेंस का। क्या होता है formula, circumference is equal to two pi r, ये फॉर्मूला पता है, करेक्ट है। सरकमफरेंस का वैल्यू 198 दिया है तो सी की जगह पे मैं 198 लिख दूंगा, ठीक है। टू के जगह पे 2, पाई के जगह पे 22/7 लिख दूंगा, लेकिन रेडियस मुझे पता नहीं है तो आर ही लिखूंगा, ठीक है। अब ये 7 जो है नीचे है दोस्तों, वो 7 क्या करेगा, इधर चला जाएगा, ठीक है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, 7 अगर इधर चला जाएगा तो क्या होता है, देखो 198 जो है वो 7 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पे क्या बच रहा है, two multiply by twenty two multiply by r बच रहा है। अब ये जो टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी टू है इसको भी नीचे भेज देता हूं तो अकेला वहां पे आर बच जाएगा, तो यहां से हम लोग आर का वैल्यू निकाल सकते हैं, यानी कि r will be equal to one ninety eight multiply by seven और नीचे आ जाएगा टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी टू। अब इसको कट कर सकते हैं हम लोग डायरेक्टली, और इसको सॉल्व जब आप करोगे, सॉल्व कर लो यहाँ पे टू के टेबल में देखो टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन होता है, वन एट बचा, फिर टू नाइन जा एटीन हो गया, नाइनटी नाइन बचा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू हो गया, इलेवन नाइन जा नाइनटी नाइन हो गया, सॉरी इलेवन नाइन जा इलेवन नाइन जा नाइनटी नाइन हो गया, ठीक है। नीचे बच रहा है ऊपर नाइन सेवन जा sixty three divide by two, sixty three divide by two कितना होता है दोस्तों, यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा थर्टी वन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो आपका रेडियस का वैल्यू कितना आ गया, ऊपर कितना है नाइन मल्टीप्लाई बाय सेवन यानी कि सिक्सटी थ्री और नीचे टू बच रहा है, तो सिक्सटी थ्री को टू से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आएगा थर्टी वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो रेडियस आपको थर्टी वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मिल गया, करेक्ट है। और डायमीटर भी निकालना है तो डायमीटर कितना होता है, टू टाइम्स रेडियस यानी टू मल्टीप्लाई बाय आर होता है, तो टू मल्टीप्लाई बाय आर कितना है थर्टी वन पॉइंट फाइव, तो आपका डी भी वैल्यू आ गया, डी का वैल्यू हो जाएगा इसका डबल यानी कि सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर। तो आपने क्या निकाल लिया, सरकमफरेंस आपको दिया हुआ था आपने रेडियस भी निकाल लिया और आपने डायमीटर भी निकाल लिया। कितना सिंपल है दोस्तों, आप ही बताओ कमेंट करके कितना इजी एग्जांपल है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को जितने भी एग्जांपल्स हमने आज कराए हैं और जो भी कंसेप्चुअल नॉलेज दिए हैं circle के रिलेटेड, जो कि बहुत ईजी होता है, ये आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो फिर आज का लेक्चर यहीं पे मैं स्टॉप करता हूं। बहुत छोटा सा लेक्चर था एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड यहाँ पे कुछ नया चीज सीखने वाला था, दैट्स वाई यहाँ पे मैंने छोटा ही लेक्चर रखा है। एग्जाम्पल्स भी तीन चार करा दिए, उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। आगे आने वाले लेक्चर्स में प्रैक्टिस सेट भी करवा दूंगा एंड फटाफट से आगे के कंटिन्यू कर लेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा है हमारा Lecture video और एक नया चैप्टर जो हमने शुरुआत किया है, ये कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा और अपने राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को Like कीजिएगा, share कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.